नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में। दोस्तों, RCB टीम अपना पांचवा मुकाबला हार गई है। चेन्नई की टीम ने RCB को 23 रनों से हरा दिया। इस मैच में RCB ने शानदार प्रदर्शन किया, फाइट बैक दिखाया, लेकिन इस मैच में आखिरकार RCB टीम को हार का सामना करना पड़ा है। अब RCB के पाँच मैचों में कुल छः अंक हैं। फिलहाल तीन मुकाबले जीत चुकी है, दो मैचेस हार गई है। छठा मुकाबला RCB टीम को कब खेलना है, इस मैच में RCB टीम की प्लेइंग इलेवन में क्या बड़े चेंजेस हमें होते हुए दिखाई दे सकते हैं, कौन से खिलाड़ी आएंगे अंदर, कौन से खिलाड़ी को RCB टीम इस हार के बाद बाहर करने वाली है, इसके बारे में ही सारी जानकारी मैं आपको आगे इस वीडियो में देने वाला हूं। तो भाइयों, अगर आप भी RCB के फ़ैन हो तो वीडियो को दिल से एक लाइक कर दीजिए। वहीं दोस्तों, हमारे चैनल पर नए हो तो इसे याद से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा ताकि ऐसे ही डेली अपडेट्स आप तक हमेशा पहुंचती रहे। ओनली RCB के नाम से हमारा Telegram Channel भी है, अगर उसे ज्वाइन नहीं किए हो तो याद से ज्वाइन कर लो। वहां भी आपको RCB टीम से जुड़ी और cricket की हर एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ लगातार मिलती रहती है। तो भाइयों, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, फटाफट जाइए वहाँ पर उसे भी ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। IPL 2022 में चेन्नई की टीम ने RCB को उनके पांचवें मैच में हरा दिया। इसी के साथ चेन्नई की टीम ने जीत का खाता खोल लिया है। चार मैचों के बाद चेन्नई की टीम ने पांचवें मैच में पहली जीत हासिल की है। वहीं दोस्तों, RCB टीम को इस सीजन दूसरी हार का सामना करना पड़ा है। अब भाइयों, RCB को अगला मुकाबला जो है शनिवार 16 अप्रैल को खेलना है। शाम साढ़े सात बजे से मुकाबला खेला जाएगा। RCB के सामने दिल्ली की टीम रहने वाली है। दिल्ली और RCB के बीच में मैच खेला जाएगा। ये RCB का छठा मुकाबला होने वाला है। वैसे में दोस्तों, इस मैच को RCB टीम हर हाल में जीतने का ट्राई करेगी। वो यही चाहेंगे कि इस मैच को जीत करके दो और अहम अंक हासिल किया जाए। तो भाइयों, इस मैच में क्या बड़े चेंजेस हमें होते हुए दिखाई दे सकते हैं, इसके बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं। चेंजेस कुछ ऐसे हो सकते हैं कि इस मैच में एक बार फिर से प्लेइंग इलेवन में हर्षल पटेल की वापसी हो जाएगी, जो चेन्नई के खिलाफ मुकाबले में नहीं खेल पाए थे। हर्षल पटेल की बहन का निधन हो गया था, जिसके चलते वो अपने घर वापस लौट गए थे। वहां से आने के बाद वो क्वारंटीन में चले गए थे, जिसके बाद वो चेन्नई के खिलाफ मुकाबला मिस कर दिए। लेकिन अगला मुकाबला वो हर हाल में खेलते हुए दिखाई देंगे। दिल्ली के खिलाफ पूरी तरह से वो अवेलेबल रहेंगे। हर्षल पटेल की कमी जो है RCB टीम को साफ तौर पर खली है। कहीं ना कहीं उनकी गेंदबाजी थोड़ी सी खराब रही इस मैच में, काफ़ी ज़्यादा रन लुटा दिए, जिसके चलते RCB टीम को इस मैच में हार का सामना करना पड़ा। लेकिन हर्षल के आने के बाद ये कमी जो खली थी वो पूरी हो सकती है। तो भाइयों, पहला चेंज यही होने वाला है, हर्षल पटेल टीम में आ जाएंगे। लेकिन सवाल ये उठता है कि हर्षल पटेल किसकी प्लेस पर आएंगे। पिछले मैच में यानी कि चेन्नई के खिलाफ प्रभु देसाई को हर्षल पटेल के प्लेस पे खिलाया गया था। पटेल एक ऑलराउंडर है, लेकिन उनके प्लेस पे ऐसा बल्लेबाज RCB टीम ने एक एक्स्ट्रा बैट्समैन खिलाया, प्रभु देसाई को मौका दिया। अब दोस्तों, शायद से हमें अगले मुकाबले में प्रभु देसाई जो है उनके प्रदर्शन की वजह से खेलते हुए दिखाई देंगे प्लेइंग इलेवन में। वहीं आकाशदीप के प्लेस पे हर्षल पटेल वापसी कर सकते हैं प्लेइंग इलेवन में, यानी कि आकाशदीप को RCB टीम बाहर कर सकती है और उनके प्लेस पे हमें हर्षल पटेल कमबैक करते हुए नजर आएंगे, ना कि प्रभु देसाई के प्लेस पे। प्रभु देसाई ने जिस तरह से बल्लेबाजी की थी चेन्नई के खिलाफ, उनको इसका इनाम मिलना चाहिए और शायद उन्हें और मैचेस खेलने के लिए मिलेंगे। RCB टीम जो बल्लेबाजी लाइनअप को और ज़्यादा मजबूत करना चाहेगी। तो ऐसे में दोस्तों हर्षल पटेल खेलेंगे आकाशदीप के प्लेस पे, तो भी टीम के पास तीन तेज गेंदबाज हो जाएंगे, तीन स्पिनर हो जाएंगे, जो कि काफ़ी होते हैं टी ट्वेंटी जैसे फॉर्मेट में। हालांकि ये मात्र एक प्रेडिक्शन है, RCB टीम क्या चेंजेस करते हैं ये देखना भी दिलचस्प होने वाला है। अभी के लिए इस वीडियो में इतना है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों।